Hello guys, how are you all, welcome back to my channel. Hopefully आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, सेफ होंगे। तो ले आई हूँ आप सभी के लिए, आपकी मुंह मीठा करने के लिए है, वो है motichoor ke ladoo, जो कि हम हर त्यौहार में और गणपति जी का बहुत ही प्रिय है। तो आज मैं ले आई हूँ आपको घर में आप किस तरह ये इजी सा रेसिपी बना सकें। तो चलिए अब हम बनाते हैं। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पे मैंने एक मेज़रिंग कप से मैंने एक कप पूरा बेसन का लिया है। यहाँ पे आप कोई भी बेसन ले सकते हो। तो बेसन में क्या होता है ना, कभी-कभी थोड़े-थोड़े वो लम्स होते हैं ना, तो इसलिए यहाँ पे मैं उसको अच्छे से छान दे रही हूँ ताकि विदाउट लम्स फ्री हमारा ये लड्डू बने और बहुत ही अच्छा बने। तो इसको मैं पहले अच्छे से छान ले रही हूँ और एकदम से फाइन पाउडर जो हमको चाहिए वो मैं ले रही हूँ। तो उसी के साथ आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पे मैं एक उसी का एक कप मैंने बेसन लिया है, तो एक कप मैं पूरा पानी लेने वाली हूँ। बट पानी यहाँ पे आपको एक बार में नहीं डालना है, आपको इसको अच्छे से एकदम से स्लोली स्लोली डालना है। ओके, तो आप देख ही पा रहे होंगे कितने अमाउंट में पानी ले रही हूँ, एकदम से आस्ते आस्ते ले रही हूँ और इसको एकदम से हमको लम्प फ्री बनाना है और इसको आपको रनी वाला आपको टेक्सचर रखना है। ओके, तो आप इसको अच्छे से आप मिलाते रहिए ताकि जब तक आपका वो टेक्सचर नहीं आता आप उसको अच्छे से मिलाते रहिए। <coughs> सॉरी, तो आप मिलाते मिलाते आप देखेंगे कि आपको एक रनी वाला एक टेक्सचर मिलेगा, जो कि मतलब वही हम, हम लोग का परफेक्ट एकदम से वो टेक्सचर होगा जो हमको मोतीचूर बनाने के लिए हेल्पफुल होगा। तो देखिए motichoor ladoo वैसे बनाना तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है क्योंकि हमारे पास वो हलवाई जैसी वो सांचे नहीं होती है, बट आज मैं आपको घर पे आप किस तरह ये बना सको उसी की तरह मैं आपको बताना चाहती हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने <coughs> सॉरी, यहाँ पे मैंने just pinch of colour use किया है। अगर आपके पास कलर नहीं है तो आप हल्दी भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे इसी के साथ मैं एकदम जस्ट थोड़ा सा खाने वाला सोडा मैं यूज़ कर रही हूँ, just pinch of. Okay, just pinch of आपको उसमें सबको आपको यूज़ करना है। और अगर भी आपके पास सोडा नहीं है तो आप इसको पंद्रह बीस मिनट तक अच्छे से फेंटते रहिए, तभी जाके जो, अ, बूंदी होगी ना वो थोड़ी बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे आप, मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए मेरे पास सात साचा जो जिसे हम पूरियाँ छानते हैं ना वो वाली है, दो तरह की है। तो आप भी ऐसे आपके घर पे भी होगी ज़रूर, आप वो भी ले सकते हो।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने अब तेल गरम किया है। तेल गरम करने के बाद अब मैं इसमें आपका जो फ्लेम ना वो बहुत ही हाई होना चाहिए। पहले फ्लेम हाई रहेगा और आप देखिए मैं जो जो चम्मच है ना उसको कितनी ऊंचाई में रख रही हूँ। थोड़ा ऊंचाई में रखेंगे और मेरा हाथ आप देखिए कितना एक जगह पे है ना कि मैं उसको, अब मैं उसको हिलाना चालू कर रही हूँ। तो वो क्या होगा ना, चारों तरफ गिरेगा और जो वो मोतियों की जो बारिश होती है ना, <laughs> मोतियों की बारिश वाइट कलर की होती है बट हमारे यहाँ तो अभी ऑरेंज कलर की हो रही है। तो वो मोतियों की बारिश होना चालू हो जाएगा और आपको दो चार मिनट तक इसको थोड़ा सा हिलाते रहना है ताकि जो मोती है, जो बूंदी है वो अच्छे से एकदम से सीख जाए और एकदम से अंदर में वो एक क्रंचीनेस उसमें वो आ जाए। तो इसको just for two to three minute हमको इसको थोड़ा सा करते रहना है। तो अब मैं इसको डिश आउट करती हूँ। तो अब आप देखिए कि कितना अच्छा लग रहा है और कितना टेम्पटिंग इसका वो कलर आया है। तो बहुत डिलाइटली आपको इसको अच्छे से निकालना है। निकालने के बाद अब आप देखिए, मैं आपको एक थोड़ा सा उसका वो लुक दिखाती हूँ, जस्ट इसका क्रंचीनेस देखिए। और उसी के बाद अब आप देखिए, अब हम बनाते हैं चाशनी। तो चाशनी के लिए जितना आपने बेसन लिया था उतना ही आपको चीनी भी उतना ही लेना है। थोड़ा ऊपर चल सकता है बट नीचे बिल्कुल भी नहीं, ओके। आपको कम नहीं लेना है क्योंकि चाशनी अगर हमारी कम पड़ गई ना तो वो एकदम से दो चार दिन में ही ख़राब हो जाएगा लड्डू। तो जितना मैंने यहाँ पे बेसन लिया है उतना मैंने चीनी लिया है, उतना ही मैंने पानी लिया है। पूरी परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ मैं आपको ये मोतीचूर के लड्डू दिखा रही हूँ। और यहाँ पे मैंने लिया है इलायची का पाउडर। तो इलायची को जस्ट मैंने जो वो दाने होते हैं उसको अच्छे से मैंने ईमान दस्ता में अच्छे से उसको कूट लिया है और उसको अब मैं डाल दी हूँ। उसी के साथ अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा केसर यूज़ कर रही हूँ जो थोड़ा सा कलर ले आया है अपना। तो अब इसको आपको थोड़ा सा चलाते रहना है। इसको हमको यहाँ पे कोई भी तार नहीं देना है, ठीक है। आपको कोई भी इसमें तार देने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी मैं आपके सामने लेके आई हूँ ताकि हम भी अपने घर में ये मोतीचूर के लड्डू बना सकें। तो अभी आप देख के पा रहे होंगे कि थोड़ा बहुत चिकनापन आ गया है और चीनी भी मेल्ट हो गई है। तो इसीलिए अब क्या कर रही हूँ मैंने, वो जो बूंदी है उसको मैं अब इसमें चाशनी में ऐड कर दे रही हूँ। ऐड करने के बाद इसको आपको थोड़ी देर ऐसे ही दो तीन मिनट तक फ्लेम में आपको रखना है।
दो तीन मिनट तक, ताकि वो एक स्टीम ला सके और जो चाशनी है वो पूरी तरह मतलब जो बूंदी पे है वो ऑब्ज़र्व कर सके अच्छे से। तो इसको अब मैंने ढक के रख दिया है करीबन दो तीन मिनट तक। उसके बाद आप देखिए चाशनी पूरी तरह से एकदम से सूख चुकी है, एकदम से ऑब्ज़र्व हो चुकी है। तो क्यों आपके मुंह में भी आ रहा है ना पानी? <laughs> तो चलिए अब मैं इसमें डाल देती हूँ बादाम। आप यहाँ पे चाहे तो जो मगज बीज होते हैं वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब मैं इसको अच्छे से स्टेयर देती हूँ। उसके बाद अब चलिए आता है लड्डू बनाने का टाइम। तो मेरी तरफ से आप सभी को हैप्पी दिवाली एडवांस में। तो इस दिवाली आप भी बनाइए ये मोतीचूर के लड्डू, आपके घर वाले देखिएगा ज़रूर पसंद करेंगे। और बाहर का हलवाई स्टाइल जो होता है ना, बाहर के motichur ladoo खाना भूल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं आपको दो तरीके से बनाना सिखाई हूँ। एक मैंने अपने हाथों से प्लाम से बनाया और एक अब मैं यूज़ कर रही हूँ मतलब जो मोटे वाले जो चम्मच आते हैं ना, स्पून, वो वाले सर्विंग स्पून होते हैं ना, वो वाले। तो देखिए आपके घर में भी ऐसे वाले तो ज़रूर होंगे। तो ये कर, और नहीं भी हैं तो मैंने तो आपको पहले वाला दिखाई दिया, आप उससे भी बना सकते हो। तो चलिए अब देखिए इस इसी तरह आपको ये लड्डू बनाना है। लड्डू बनाने के बाद अब आप इसको अच्छे से, आपका जैसा मन है, आप दोनों तरीके ही मैंने आपको दिखाया है, आपको जैसे मन करे आप अपने हाथों से वैसे बना सकते हो। सो होपफुली आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और इस दिवाली आप भी पूरी तरह बेझिझक आप अपने घर में ये मोतीचूर के लड्डू ज़रूर बनाओगे और मेरे को ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके घर में कैसे पसंद किया इसको। सो, आप अभी आप देख ही पा रहे होंगे कि इसका इतना टेम्पटिंग कलर आया है और कितना प्यारा लग रहा है हमारा ये लड्डू। तो बहुत ही झटपट से बनने वाली है और बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ मैंने बताया है, बहुत ही सिंपल वे से मैंने बताया है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पे and do hashtag me on Instagram. Thank you, bye bye, happy Diwali.